सर, मेरा नाम संदीप है, न्यूज़ एटीन इंडिया से। मेरा सवाल है वायुसेना प्रमुख से। सर, चूँकि सेना में जो यूथ आता है वो कहीं ना कहीं एक स्टेबल जॉब, एक पेंशनेबल जॉब के की सोच से आता है। ये जो नई स्कीम है वो किस तरीके से फ़ायदेमंद होगा उन लोगों के लिए, क्योंकि ना तो अब इसमें स्टेबिलिटी सिर्फ चार साल की है और पेंशन इसमें है नहीं।
देखिए, आज भी क्या होता है कि बारहवीं कक्षा के बाद एक युवा को तीन ऑप्शन होते हैं। या तो हायर स्टडीज़ परस्यू करेगा, या तो कोई स्किल डेवलप करेगा, या एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी ढूंढेगा। हमारे एंट्री लेवल क्वालिफिकेशन सभी ट्वेल्थ पास है। तो अग्निपथ स्कीम के तहत से एक्चुअली हम अगर गौर से देखा जाए तो युवा को हम तीनों अपॉर्चुनिटीज़ कंकरेंटली दे रहे हैं। He is straight way starting to earn a fairly good salary with a good you know bank balance at the savings at the end of his four year tenure. इसके साथ साथ उसका स्किलिंग भी हो रहा है, जो कि बाहर अगर चार साल के बाद वो बाहर नौकरी ढूंढेगा तो ये स्किल उसके काम आएगी। साथ साथ स्किल के साथ साथ उसको जो कोर वैल्यूज़ हैं सर्विस के, पंक्चुअलिटी, ऑनेस्टी, इंटीग्रिटी, पेट्रियाटिज्म, ये भी उसके अंदर ये भावना भी डेवलप हो जाएंगे। इसके अलावा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के के तहत से जितना भी फॉर्मलाइज ट्रेनिंग दिया जाएगा उसको, उसके क्रेडिट पॉइंट्स मिलेंगे। उस क्रेडिट पॉइंट्स को लेके चार साल के बाद वो हायर एजुकेशन परस्यू कर सकता है। तो concurrently actually he is achieving all the three aims. और जो चार साल के बाद जो ऑप्ट करके सेलेक्ट हो जाता है उसको तो पेंशनेबल जॉब है। जो बाहर जाता है he is a much more confident and skilled youth who can face the challenges of the world.